तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे BA थर्ड ईयर पंचम सेमेस्टर के analytical ability and digital awareness के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को सर्कुलर का पेपर 2024। तो यदि जिन कॉलेजों का एग्ज़ाम हो रहा है, होने वाला है, तो वो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Digital analytical ability and digital awareness का पेपर होगा। पेपर आपका ओ एम आर सीट पर होगा, यानी कि टिक the correct वाला क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन रहेंगे इसी तरह से। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, इंटरनेट सेवा प्राप्त की जाती है, तो किससे प्राप्त की जाती है? डायलअप के द्वारा, लीज लाइन से, यानी कि option number A and B दोनों के द्वारा प्राप्त की जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी मदद से वेबसाइट पर जाया जा सकता है? With the help of which of the following can website be accessed. किसकी मदद से हम वेबसाइट पर जा सकते हैं? तो option number B Internet Explorer के माध्यम से हम वेबसाइट पर जा सकते हैं। नेक्स्ट क्या है दिया गया है, कहा जाता है कि भारत में सिलिकॉन वैली स्थित है। तो भारत में सिलिकॉन वैली कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए बेंगलुरु में स्थित है सिलिकॉन की वैली, यानी कि सिलिकॉन की घाटी। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्या दिया गया है, सूचना शेयर करने के लिए एक दूसरे से कनेक्टेड दो या दो अधिक कंप्यूटर से बनता है, तो क्या बनता है? नेटवर्क बनता है। अ, सूचना शेयर करने के लिए एक दूसरे से कनेक्टेड दो या दो से अधिक कंप्यूटर से नेटवर्क बनता है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या दिया है, 802.11 से किस नेटवर्क का पता चलता है? 802.11 से किस नेटवर्क का पता चलता है? तो वायरलेस नेटवर्क का पता चलता है। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, वेब एक सॉफ्ट यानी कि वेब एक सॉफ्टवेयर है जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर या नेटस्केप नेविगेटर, जिसे आप वेब में नेविगेट कर सकते हैं। तो कौन है? ब्राउजर। वेब ब्राउजर एक सॉफ्टवेयर है। यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जब कनेक्शन में डाउनलोड डायरेक्शन में ट्रांसमिशन की स्पीड अपलोड डायरेक्शन की स्पीड के समान न हो तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम एसीमेट्रिक कहेंगे। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। हमने यह क्वेश्चन रिपीट कराया है, यानी कि यह क्वेश्चन रिपीट हो रहा है शायद।
नेक्स्ट क्या है, भारत का प्रथम साइबर ग्रामीण केंद्र किस राज्य में संचालित हुआ था? तो ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश में संचालित हुआ था। ये क्वेश्चन हमने बता दिया है। यह है ई कॉमर्स में ई निम्नलिखित में से किसके लिए आता है? तो ई कॉमर्स निम्नलिखित में से लिए इलेक्ट्रॉनिक के लिए आता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या है, ग्राहक एवं व्यापारी के मध्य ई कॉमर्स में सूचना का माध्यम क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर सी इंटरनेट होता है। नेक्स्ट क्या दिया गया है, टेलीफोन बिल का भुगतान निम्न में से किसकी मदद से किया जा सकता है? तो option number D credit card, cash card, smart card सभी से किया जा सकता है। आगे का क्वेश्चन हमारा दिया गया है, पैराग्राफ को आकर्षक व सुंदर तथा प्रभावी बनाने हेतु किस कमांड का हम उपयोग करते हैं? तो ड्रॉप कमांड का, ड्रॉप कैप का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन दिया है, प्रयोग क्या दिया है, प्रयोक्ता दस्तावेज को जो नाम देता है उसे हम क्या कहते हैं? प्रयोक्ता जो दस्तावेज को नाम देता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम फाइल नेम कहते हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, एम एस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने हेतु किस प्रोग्राम का उपयोग होता है? एम एस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने हेतु किस प्रोग्राम का उपयोग होता है? स्पेल चेक प्रोग्राम का उपयोग होता है। तो इसकी शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? एफ सेवन के माध्यम से हम स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं। तो यह वीडियो आपके B A B S C B com B B A पंचम सेमेस्टर को curriculum paper analytical ability and digital awareness का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसको देना अनिवार्य है। यदि आप इस पेपर को नहीं देंगे तो आप के पेपर में बैक लग सकता है। तो इसका पेपर होगा, तो इस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। एम एस वर्ड में टाइप करते समय टेक्स्ट स्वतः ही लाइन समाप्त होने पर अगली लाइन पर टाइप होने लगता है। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? इस प्रक्रिया को हम वर्ड रैप कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ड रैप कहते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या है, एम एस ऑफिस 2000 को किस कंपनी ने बनाया था? एम एस ऑफिस 2000 को किस कंपनी ने बनाया था? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया था। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। हम आगे के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हम वर्ड स्टार में फाइल का नाम अधिकतम हो सकता है क्या? वर्ड स्टार में फाइल का अधिकतम नाम क्या हो सकता है? तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, आठ अक्षरों में हो सकता है। बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट को क्वेश्चन दिया है, बैटरी से चलाया जाने वाला यानी कि बैटरी से चलाया जा सकने वाला कंप्यूटर कौन सा है? तो लैपटॉप है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो यह वीडियो आपके कंप्यूटर वाले एग्जाम जो होते हैं उनके लिए भी यह लाभदायक होगा, क्योंकि इसमें कंप्यूटर के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पर्सनल कंप्यूटर के सिस्टम का भाग है तो कौन है? माइक्रो प्रोसेसर होता है और मॉडेम होता है पर्सनल कंप्यूटर के सिस्टम का भाग। C option A and B दोनों।
प्रोसेस किया जाने वाला डाटा कोई ना कोई भौतिक वेरिएबल होता है। प्रोसेस किया जाने वाला कोई ना कोई भौतिक वेरिएबल होता है। कौन होता है? एनालॉग कंप्यूटर में होता है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्न में से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, तो कौन एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? यूनिक्स एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। यूपीएस संबंधित कितने भाग माने जाते हैं? सी सॉरी सीपीयू संबंधित कितने भाग माने जाते हैं? तीन भाग माने जाते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कौन सा कमांड एक्टिव डॉक्यूमेंट को क्लोज करता है? तो कौन सा कमांड एक्टिव डॉक्यूमेंट को क्लोज करता है? तो क्लोज कमांड एक्टिव डॉक्यूमेंट को क्लोज करता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइबर सुरक्षा की शुरुआत किस दशक में हुई थी? साइबर सुरक्षा की शुरुआत 1970 के दशक में हुआ था। साइबर सुरक्षा क्या है? तो साइबर सुरक्षा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से सभी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, आईटी सुरक्षा किस डेटा की सुरक्षा करती है? तो भौतिक और डिजिटल दोनों की सुरक्षा करती है। सी ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। कंप्यूटर सुरक्षा का जनक कौन है? कंप्यूटर सुरक्षा के जनक जो है अगस्त केर्कहाफ हैं। कौन है? कंप्यूटर सुरक्षा का जनक कौन है? कंप्यूटर सुरक्षा के जनक अगस्त केर्कखॉफ हैं। कौन है? कर्कखोप। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। भारत में साइबर अपराध कानून बना, तो भारत में साइबर अपराध कानून कब बना? सूचना तकनीक का, कानून 2000, सूचना तकनीक संशोधन कानून 2008 में बना। C option A and B दोनों में बना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आणविक विस्फोटक व मिसाइल संचालन जैसे कार्यों में की जाने वाली गणना संभव है तो किसके द्वारा संभव है? तो सुपर कंप्यूटर द्वारा संभव है। ए ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। सीसीटीवी का पूरा नाम क्या है? सीवीटी का पूरा नाम क्या दिया है? सीवीटी का पूरा नाम कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसमीटर होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। माइक्रो कंप्यूटर वह कंप्यूटर है जिसमें क्या लगा होता है? माइक्रो प्रोसेसर लगा होता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एनालॉग कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है तो कहाँ पर किया जाता है? एनालॉग कंप्यूटर का उपयोग हम इन सभी में कर सकते हैं। डी ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है, दिख रहा है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा, सीपीयू का पूरा नाम क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। क्या है? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Next question, Fortran, COBOL, BASIC, Pascal, ADA, ALGOL तथा लिप्स आदि क्या हैं? एक प्रकार के कंप्यूटर की भाषाएं होती हैं। ए ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, कंप्यूटर के प्रमुख तकनीकी कार्य में सम्मिलित होते हैं, तो क्या सम्मिलित होते हैं? उपयुक्त में से सभी। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कंप्यूटर की कार्य प्रणाली के मुख्य अवयव में कौन सम्मिलित नहीं है? तो कौन नहीं है? इंटरनेट सम्मिलित नहीं है।
कंप्यूटर की क्षमता है तो कंप्यूटर की क्षमता सीमित होती है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या है, किसी प्रोग्राम का मशीनी भाषा में किया गया अनुवाद क्या कहलाता है? ऑब्जेक्ट प्रोग्राम कहलाता है। किसी प्रोग्राम का मशीनी भाषा में किया गया अनुवाद ऑब्जेक्ट प्रोग्राम कहलाता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए मूल प्रोग्राम को हम क्या कहते हैं? प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए मूल प्रोग्राम को हम स्रोत प्रोग्राम कहते हैं। क्या कहते हैं? सोर्स प्रोग्राम कहते हैं या स्रोत प्रोग्राम कहते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। दिया गया है सेव एज की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? तो सेव एज की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? ऑप्शन नंबर सी एफ ट्वेल्व होती है और शिफ्ट प्लस क्या होती है? एफ ट्वेल्व होती है। सेव एज की शॉर्टकट कुंजी एफ ट्वेल्व या शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व होती है। ए एंड बी दोनों, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। लैपटॉप पोर्ट्रेट पेज का डायमेंशन क्या होता है? लैपटॉप में पोर्ट्रेट पेज डायमेंशन कितना होता है? तो 8.5 इंटू इलेवन होता है, 8.5 इंच इंटू इलेवन इंच होता है। ये जो कामा लगा है यहाँ पर इसे हम इंच बोलेंगे। दाएं तरफ के करेक्टर को मिलाने हेतु प्रयोग करते हैं। दाएं तरफ के करेक्टर को मिलाने हेतु हम किसका उपयोग करते हैं? डिलीट का उपयोग करते हैं। ए ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। टेक्स्ट को कॉपी व मूव कराने की विधियां कौन कौन सी हैं? टेक्स्ट को कॉपी व मूव कराने की कितनी विधियां हैं? तीन विधियां होती हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड किस तरह का वर्ड प्रोसेसर है? शक्तिशाली वर्ड प्रोसेसर है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। एप्लीकेशन विंडो डॉक्यूमेंट विंडो से होती है। एप्लीकेशन विंडो डॉक्यूमेंट विंडो से होती है, बड़ी होती है। एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट विंडो डॉक्यूमेंट यानी एप्लीकेशन विंडो डॉक्यूमेंट्स विंडो से बड़ी होती है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, वर्ड में टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करते समय किस ग्रुपिंग में काम किया जाता है? तो टेबल, पैराग्राफ और इंड इंडेवेजेज में काम किया जाता है। ए ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या है? एक एप्लीकेशन स्यूट है। क्या है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक प्रकार का एक एप्लीकेशन स्यूट है, साइट है, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। किस की के प्रयोग से नई पंक्ति या पैराग्राफ का प्रारंभ होता है? इंटर की की पंक्ति से नई पंक्ति या पैराग्राफ का प्रारंभ होता है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। किस शब्द या पैराग्राफ के रंग, आकार आदि में परिवर्तन करना कहलाता है? किस शब्द या पैराग्राफ के रंग, आकार आदि में परिवर्तन करना कहलाता है? तो कौन सा? फॉर्मेटिंग। ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है।
रिज्यूम बनाने हेतु किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? रिज्यूम बनाने हेतु एम एस वर्ड और पेज मेकर दोनों सॉफ्टवेयर का उपयोग कर सकते हैं हम। Option number C, A and B दोनों का हम प्रयोग कर सकते हैं रिज्यूम बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रीडू के लिए किस, रीडू के लिए कीबोर्ड की सहायता लेते हुए किस की का उपयोग करते हैं हम? तो option number A control plus Y का उपयोग करते हैं। यदि ये चीज़ें लिखा हुआ है इसे गायब करेंगे, कंट्रोल जेड से गायब करेंगे। यदि हमें वही चीज़ लाना है, यदि ये गायब कर दिए हम इसको, यदि हमें वापस लेना है तो हम कंट्रोल प्लस वाई दबाएंगे तो हमारा आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। एक्सेल में फार्मूला निम्न में से आरंभ होता है, is equal to से आरंभ होता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Next question, M S Word की फाइल को सेव करने पर उसका एक्सटेंशन क्या होता है? तो उसका एक्सटेंशन डी ओ सी होता है, डॉट डी ओ सी होता है। एम एस वर्ड की फाइल का एक्सटेंशन नेम क्या होता है? डॉट डी ओ सी होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, डॉट डी ओ सी ध्यान में रखिएगा। लिखे हुए टेक्स्ट को छोटा या बड़ा करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? फ्रंट साइज का उपयोग करते हैं। लिखे हुए टेक्स्ट को बड़ा या छोटा करने के लिए फ्रंट साइज का उपयोग करते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एम एस वर्ड में पूर्व की किसी क्रिया को निरस्त करने की कमांड क्या है? एम एस वर्ड में पूर्व यानी पहले की किसी क्रिया को निरस्त करने की कमांड क्या है? एडिट या अंडू। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। डॉक्यूमेंट्स में किसी शब्द को खोजने की कमांड क्या है? डॉक्यूमेंट में किसी शब्द को खोजने की कमांड है इंड प्लस फाइंड, इंड और फाइंड। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, एक साइबर अपराधी या पैठ परीक्षक अतिरिक्त डेटा का उपयोग करता है जो निम्नलिखित में से किसी हमले में सिस्टम को तोड़ने के लिए गतिविधियों के लिए मेमोरी में कुछ विशेष निर्देशों को संग्रहित करता है, उसे हम बफर ओवरफ्लो कहते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन साइबर सुरक्षा का लाभ नहीं है? तो कौन नहीं है? ऑप्शन नंबर ए सिस्टम को धीमा कर देना या साइबर सुरक्षा का लाभ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा साइबर सुरक्षा का एक घटक है? Internet of things, IoT, internet of things यह साइबर सुरक्षा का एक घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा एक प्रकार का साइबर हमला है? तो फिशिंग, एक्स क्या है, एक्सयूएल एग्जेक्शन, पासवर्ड अटैक, ये सभी क्या हमारे साइबर हमले होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नापाक हैकर है और इसका मुख्य मकसद साइबर अपराध का कर आर्थिक लाभ कमाना है। यहाँ संदर्भित वे कौन हैं? यानी कि यहाँ संदर्भित वे कौन हैं? तो ब्लैक हैट हैकर्स हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस वेबसाइट का नाम बताएं जिसने क्रिकेट मैच फिक्सिंग प्रकरण से पर्दा हटाया था। तो क्या नाम है? तहलका काम। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। भारत सरकार द्वारा कब ब्रॉडबैंड नीति 2004 घोषित किया गया था? सी ऑप्शन 14 अक्टूबर 2004 को लागू किया गया था ब्रॉडबैंड नीति। इंटरनेट एक आधुनिक नेटवर्क है जिसका उद्भव एवं विकास वर्ष कहाँ पर हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिका के प्रतिरक्षा विभाग के मुख्यालय पेंटागन स्थित एडवांस रिसर्च प्रोजेक्शन एजेंसी की संकल्पना में यानी संकल्पना से हुआ था। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। इंटरनेट क्या है? तो इंटरनेट कंप्यूटर पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो कंप्यूटरों को जोड़ने के लिए क्या चाहिए होता है? दो कंप्यूटर को जोड़ने के लिए नेटवर्क कार्ड की जरूरत होती है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। और यहाँ पर दिया है आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आईएसपी का full form internet service provider होता है। Internet service provider, option number A बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, डैश इंटरफेस एक समय में यानी कौन इंटरफेस एक समय में एक बिट ट्रांसमिट करता है? तो कौन करता है? सीरियल। सीरियल इंटरफेस एक समय में एक बिट को ट्रांसमिट करता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आपके सिस्टम को हैकरों से बचाता है, तो कौन हमारे सिस्टम को हैकरों से बचाता है? फायरवॉल। फायरवॉल जो है वह हमारे सिस्टम को हैकरों से बचाता है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे का क्वेश्चन है, इंटरनेट से कंप्यूटर पर किसी फाइल को सेव करने को हम क्या कहते हैं? इंटरनेट से कंप्यूटर पर किसी फाइल को सेव करने को हम क्या कहते हैं? डाउनलोडिंग कहते हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से साइट का सही पता क्या है? इनमें से साइट का सही पता क्या है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, यहाँ पर दिया गया है बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एच टी टी पी, तो एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है एच टी टी पी का फुल फॉर्म। यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है। यहाँ पर देखिए दिया है H T T P colon double slash W W dot soft केनहोन dot com. ये क्या है? एक प्रकार का सही पता है। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, एक्सेल में सबसे छोटी रेंज क्या होती है? तो एक्सेल में सबसे छोटी रेंज होती है 255। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। वैल्यू एंट्री की एक सेल में 9 संख्या आ सकती है। वैल्यू एंट्री की एक सेल में 9 संख्या आ सकती है। यह कथन सत्य है कि गलत है? यह कथन हमारा सही है, यानी यह ट्रू है।
एक्सेल में डिफ़ॉल्ट हेडर क्या होता है? तो एक्सेल में डिफ़ॉल्ट हेडर का क्या नाम है? सीट नेम नाम होता है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, एम एस एक्सेल में फॉर्मेट की कितनी विधियां होती हैं? एम एस एक्सेल में फॉर्मेट की तीन विधियां होती हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा, नीचे दिए गए सभी पद स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंध हैं सिवाय किसके? नीचे दिए गए सभी पद स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित हैं सिवाय वायरस डिटेक्शन के। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। निम्नांकित में से कौन कंप्यूटर का बिल्ट इन मेमोरी है? इनमें से कौन कंप्यूटर का बिल्ट इन मेमोरी है? आर ओ एम। तो इसमें से रोम का फुल फॉर्म होता है रैंडम रीड ओनली मेमोरी होता है रोम का फुल फॉर्म। यहीं पर रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन हमारा दिया गया है, इंटरनेट से किस तरह का डाटा भेजा जा सकता है? इंटरनेट से हम चित्र, आवाज़ और टेक्स्ट सभी डाटा को भेज सकते हैं। All of the, all of this, यानी कि ये सभी। एटीएम से क्या तात्पर्य होता है? तो एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। ऑटोमेटिक टेलर मशीन होता है एटीएम का फुल फॉर्म। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। विश्व में सबसे बड़ी पर्सनल कंप्यूटर नेटवर्क सेवा निम्नलिखित में से किसके द्वारा उपलब्ध कराई जाती है? तो इंटरनेट के द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एच टी एम एल किसका संक्षिप्त रूप है? तो एच टी एम एल जो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है, यानी कि उसका फुल फॉर्म होता है। ए ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। दिया है लाइन होता है, तो लाइन क्या होता है? तो लाइन का फुल फॉर्म होता है local area network. B option बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम इसी के क्रम में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कंप्यूटर की केंद्रीय कार्यवाही प्रणाली का मुख्य कार्य क्या होता है? अंकगणितीय एवं तार्किक प्रक्रिया को आंकड़ों पर प्रयुक्त करना यह कंप्यूटर की केंद्रीय कार्यवाही प्रणाली का मुख्य कार्य होता है। कंप्यूटर पर यानी कंप्यूटर अपनी किन विशेषताओं के लिए आवश्यक है? कंप्यूटर अपनी स्वचालित शुद्धता और स्मृति के लिए विशेषताओं के लिए क्या है? आवश्यक है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। डाटा प्रोसेसिंग का प्रथम सोपान क्या होता है? डाटा प्रोसेसिंग का प्रथम सोपान होता है तथ्यों को प्राप्त करना, यानी जानकारी को प्राप्त करना। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन पेंटियम ब्रांड के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन पेंटियम ब्रांड के नाम से जाना जाता है? कंप्यूटर चिप। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कंप्यूटर का कौन सा भाग इनपुट यूनिट है? तो कंप्यूटर का कौन सा भाग इनपुट इनपुट है? कीबोर्ड। यह क्या है? एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। बी ए ऑप्शन बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट है डिलीट की का कार्य है, तो डिलीट की का क्या कार्य होता है? डिलीशन का, यानी डिलीशन होता है। डिलीट की का क्या कार्य है? डिलीशन करना। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कटिंग और पेस्टिंग के साथ काटी गई मद अस्थायी रूप से किसमें स्टोर की जाती है? तो फ्लिप यानी क्लिप बोर्ड में स्टोर की जाती है। कि कहाँ पर? क्लिप बोर्ड में। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सिलेक्ट किया जाता है? प्रिंट के लिए हम फाइल मेनू को सिलेक्ट करते हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड में कट या मूव करने की कमांड कौन सी होती है? बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एडिट और कट ये क्या होती है? एम एस वर्ड में कट या मूव करने की कमांड होती है। संपूर्ण डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने हेतु माउस द्वारा क्लिक करते हैं। संपूर्ण डॉक्यूमेंट यानी पूरा डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने हेतु माउस द्वारा क्लिक करते हैं, तो क्लिक करते हैं, तीन बार क्लिक करते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। यानी कि यहाँ कह रहा है कि यदि यह लिखा हुआ है, यदि हमें इसको क्लिक करना है तो हम माउस से तीन बार ऐसे ऐसे क्लिक करेंगे, यानी कि माउस का जो बटन होता है लेफ्ट राइट वाला, तो इसको हम तीन बार दबाएंगे तो जो हमारा ये वाला है सेलेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। माइक्रो वर्ड यानी कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड किस तरह का एक उदाहरण है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड किस का एक उदाहरण है? तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ए एल यू का तात्पर्य क्या होता है? यानी कि ए एल यू का फुल फॉर्म क्या होता है? ए एल यू का फुल फॉर्म है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। कंप्यूटर की लाइट जलने के पश्चात उसे कार्यशील बनाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? कंप्यूटर की लाइट जलने के पश्चात उसे कार्यशील बनाने की प्रक्रिया को हम बूट प्रोसेस कहते हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। डाटाबेस में बैकअप का उपयोग का, क्या होता है? डाटाबेस में बैकअप का उपयोग क्या होता है? तो खोए हुए डाटा को वापस करने हेतु। डी ऑप्शन क्या है हमारा बिल्कुल सही है। हम आगे बढ़ते हैं। हम प्रोग्राम में त्रुटि जिससे गलत अथवा अनुपयुक्त, प्रोग्राम में त्रुटि जिससे गलत अथवा अनुपयुक्त परिणाम उत्पन्न होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम बग कहते हैं, यानी प्रॉब्लम कहते हैं। ए ऑप्शन क्या होता है? सही है। बग का मतलब प्रॉब्लम होता है, डिबगिंग का मतलब है प्रॉब्लम को खोजना, इसको ध्यान में रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हेल्प के लिए किसका यानी किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हम हेल्प के लिए हम एफ वन की का उपयोग करते हैं कीबोर्ड से। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है।
आगे दिया गया है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वर्कशीट का अंतिम सेल जिसमें डाटा होता है सेलेक्ट करने के लिए हेतु हम किसका उपयोग करते हैं? किसी वर्कशीट का अंतिम सेल जिसमें डाटा होता है उसे सेलेक्ट करने के लिए हम किस कमांड का उपयोग करते हैं? कंट्रोल प्लस इंट कमांड का उपयोग करते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सूचना जो वर्कशीट में भरी जा सकती है वह क्या हो सकती है? सूचना जो वर्कशीट में भरी जा सकती है उसे हम क्या कहते हैं? टेक्स्ट, नंबर, फार्मूला। इसमें यानी कि ये तीनों हो सकते हैं। डी, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक्सेल की एक फाइल में कितनी वर्कशीट होती है? एक्सेल की एक फाइल में दो सौ छप्पन वर्कशीट होती है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक्सेल में कार्य करते समय एफ फाइव की, एक्सेल में कार्य करते समय एफ फाइव की को निम्न कार्य हेतु काम लिया जाता है, यानी कि, कि एफ फाइव को एक्सेल में हम किस कार्य के लिए लेते हैं? तो बी ऑप्शन गो टू के लिए लेते हैं। एफ फाइव का उपयोग हम गो टू में जाने के लिए करते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। डॉक्यूमेंट के मध्य में चित्र लगाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? डाकू जो डॉक्यूमेंट होता है उसके मध्य चित्र लगाने के लिए हम इंसर्ट पिक्चर क्लिप आर्ट का उपयोग करते हैं। बी ऑप्शन, सबसे पहले हम इंसर्ट करेंगे, फिर पिक्चर को में जाएंगे, फिर क्लिप आर्ट का उपयोग करेंगे। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो I hope यह महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा और आशा करते हैं आप हमारे वीडियो को देखते होंगे। तो वीडियो को देखा करिए, हम आपके लिए इतना अच्छा कंटेंट लाते हैं। तो यह वीडियो आपके BA पंचम सेमेस्टर को curriculum paper analytical ability and digital awareness का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। इसके पहले वाले वीडियो का लिंक आपको हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।